तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज जो हम लोग वीडियो लेकर आए हैं वो HEAT TREATMENT चैप्टर का है, जो कि MCQ video है। और इसमें आप टेक्निकल का कोई भी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो इसमें से आपको तीन या चार क्वेश्चन इस चैप्टर से रहता है। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह के रेगुलर वीडियो अब आने वाली है। और अभी जून के महीने में जो ITI वाले बच्चों का एग्ज़ाम है उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो चलिए हम लोग वीडियो को देखते हैं।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं एक नंबर क्वेश्चन से। तो हार्डनिंग की प्रक्रिया करने में धातु पर हार्डनेस के गुण का क्या प्रभाव पड़ता है? तो चलिए यहाँ पर समझते हैं। जो हम लोग मेटल होता है उसको हार्डनिंग प्रक्रिया करने से धातु पर हार्डनेस पे क्या गुण प्रभाव पड़ता है। तो चलिए ऑप्शन नंबर ए देखते हैं, यहाँ पर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए में दिया गया घटाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी पे दिया गया बढ़ाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी पे दिया गया है घटाया बढ़ाया जाता है, इनमें से कोई नहीं। डी नंबर ऑप्शन कहता है कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होता है वो बढ़ाया जाता है, यानी कि हार्डनिंग की प्रक्रिया करने में धातु पर हार्डनेस के गुण का गुण पर क्या प्रभाव पड़ता है, हार्डनेस के गुण को बढ़ाया जाता है। तो हार्डनिंग की प्रक्रिया में धातु का क्या होता है, हार्डनेस के गुण को बढ़ाया जाता है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका दो नंबर का है, यहाँ पे जो दिया हुआ है टेम्पेरिंग में। तो टेम्पेरिंग में क्या होता है, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन ऑप्शन नंबर ए दिया है भंगुरता कम करके टफनेस को बढ़ाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी दे रहा है भंगुरता बढ़ाकर टफनेस को बढ़ाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी बोलता है भंगुरता कम करके टफनेस को बढ़ाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी बोलता है भंगुरता बढ़ाकर टफनेस को घटाया जाता है। तो यहाँ पे जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भंगुरता कम करके टफनेस को बढ़ाया जाता है। इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो टेम्पेरिंग में भंगुरता को कम करके टफनेस को बढ़ाया जाता है। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखिए ये तीन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है जो स्टील के हार्ड, हार्ड पार्ट को मुलायम बनाया जाता है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन कहता है स्टील का हार्ड पार्ट को मुलायम करने के लिए किया जाता है। तो, तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर दिया हुआ टेम्पेरिंग करके, एनलिंग करके, ऑप्शन नंबर बी बोल रहा है एनलिंग करके, ऑप्शन नंबर सी बोल रहा है नाइट्रिडिंग करके, ऑप्शन नंबर डी बोल रहा है साई साइनाइडिंग करके। तो इसका जो आंसर होगा आपका थ्री नंबर का यहाँ पे बी आंसर होगा, एनलिंग करके। क्या करता है, स्टील के हार्डनेस पार्ट को मुलायम बनाया जाता है एनलिंग करके। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वो कौन सी विधि है जिसमें लो कार्बन स्टील की सतह पर गहराई में कार्बन की मात्रा बढ़ाया जाती है?
मतलब कहने का मतलब क्वेश्चन बोल रहा है कि वह कौन सी विधि है, विधि का नाम बताना आपको, जिसमें से लो कार्बन स्टील की सतह पर गहराई में कार्बन की मात्रा को बढ़ा ही जाती है। तो यहाँ पे जो दिया हुआ है आपका ऑप्शन में दिया हुआ है एनेलिंग ए नंबर में, बी नंबर दिया नॉर्मलाइजिंग और सी में दिया हुआ है कार्बोर कार्बोराइजिंग और डी में दिया है टेम्पेरिंग। तो मैं फिर से मैं क्वेश्चन को बताना चाहता हूँ कि वह कौन सी विधि है जिसमें लो कार्बन स्टील को सतह में गहराई में कार्बन की मात्रा को बढ़ाई जाती है, इसमें कार्बन की मात्रा को बढ़ाया जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन होगा कार्बोराइजिंग, इसका ऑप्शन में सी नंबर कार्बोराइजिंग इसका आंसर सही होगा। तो ये कार्बोराइजिंग इसका आंसर होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन है और यहाँ जो निम्न में से किस विधि द्वारा स्टील पर ठंडी या गर्म हालत में कार्य करने के लिए कार्य करने के बाद उसे सामान्य दशा में लाया जाता है। क्वेश्चन को समझिए कि निम्न में से किस विधि द्वारा स्टील पर ठंडा या गर्म हालत में कार्य करने के बाद उसे सामान्य दशा में लाया जाता है। तो सामान्य दशा में लाने के लिए यहाँ आपको जो दिया हुआ है ऑप्शन नंबर देखिए ए नंबर दिया टेम्पेरिंग, बी नंबर एनेलिंग और सी नंबर हार्डनिंग और डी नंबर नॉर्मलाइजिंग। तो यहाँ जो आंसर होगा आपका ये डी नंबर इसका और आंसर होगा नॉर्मलाइजिंग, यानी कि किसी विधि द्वारा स्टील की ठंडी या गर्म हालत पर ही करने के बाद उसे सामान्य दशा में लाया जाता है, वो है नॉर्मलाइजिंग, उसको हम लोग कहते हैं नॉर्मलाइजिंग। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए माइल्ड स्टील में माइल्ड स्टील के पार्ट्स की सरफेस को घिसने से बचने के लिए निम्न में से कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है। यहाँ पर माइल्ड स्टील के पार्ट्स की सरफेस को घिसने से बचाने के लिए निम्न में से कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए दिया एनेलिंग, ऑप्शन नंबर बी दिया है टेम्पेरिंग, ऑप्शन नंबर सी दिया है नॉर्मलाइजिंग और ऑप्शन नंबर डी दिया है केस हार्डनिंग। तो ये जो आंसर है आपका डी नंबर होगा केस हार्डनिंग, इसका जो आंसर होगा क्या होगा डी नंबर केस हार्डनिंग। तो चलिए चल, निम्न में से किसके द्वारा फर्नेस का तापमान मापा जाता है। तो देखिए फर्नेस का तापमान यानी कि भट्टी का तापमान मापने का यह आपको बताया जा रहा है। तो यहाँ पे जो होगा ऑप्शन नंबर ये पाय पायरोमीटर दिया है, ऑप्शन नंबर बी फ़ारेनहाइट दिया है और ऑप्शन नंबर सी केल्विन दिया है और ऑप्शन नंबर डी सेल्सियस दिया है, सेल्सियस दिया है। तो अब हम लोग जो बात करेंगे इसका आंसर जो होगा पायरोमीटर, जो ए नंबर ऑप्शन होगा पायरोमीटर से फर्नेस का तापमान को मापा जाता है। तो ये था सेवन नंबर का क्वेश्चन। अब हम लोग चलते हैं एट नंबर में, यानी कि आठ नंबर क्वेश्चन यहाँ बता रहा है कि निम्न में से हार्डनिंग टेम्परेचर किस पर निर्भर करता है।
तो आठ नंबर ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है लोहे की मात्रा पे, बी नंबर ऑप्शन बता रहा है कि निकल की मात्रा, सी नंबर बता रहा है कार्बन की मात्रा, डी नंबर इनमें से कोई नहीं। इसका जो आंसर होगा नंबर सी होगा, जो सी नंबर ऑप्शन है कार्बन की मात्रा, कार्बन की मात्रा मतलब निम्न में से हार्डनिंग टेम्परेचर किस मात-, किस पे निर्भर करता है, तो कार्बन की मात्रा में। चलिए चलते हैं नेक्स्ट आपका है हाई स्पीड स्टील के टूल हार्डनेस को निम्न में से कितनी होती है। देखिए हाई स्टील टूल्स में हार्डनेस की निम्न में से कितनी होती है, हार्डनेस की मात्रा मतलब क्या होती है, तो चलिए हम लोग जानते हैं। यहाँ पे ये चालीस एच आर सी दिया हुआ है, बी नंबर में बासठ एस आर सी दिया है, सी में अस्सी एच आर सी दिया हुआ और डी में दिया हंड्रेड। तो यहाँ पे देखिए जो नाइन नंबर है इसका बी आंसर होगा, सिक्सटी टू वाला, sixty two H R C मतलब बी नंबर ऑप्शन इसका आंसर होगा। नंबर पे यहाँ पे देखिए स्टील पीस एनलिंग में क्या करना चाहिए, स्टील पीस जो एनलिंग में क्या करना चाहिए, तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है पीस को सरफेस की सरफेस से ही ठंडा हो, होने दे, और बी नंबर दिया है पीस को हवा में निकाल कर ठंडा होने दे, और सी नंबर दिया है पीस को पानी में ठंडा करे, और डी नंबर दिया है पीस को ठंडी हवा में ब्लास्ट करे। तो यहाँ पे जो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। स्टील पीस को एनलिंग करने में क्या करना चाहिए कि पीस को सरफेस में ही ठंडा होने देना चाहिए। तो ये इसका आंसर था ऑप्शन नंबर ए। तो हम लोग आज ज़्यादा नहीं, मतलब दस क्वेश्चन किए हैं जो एमसीक्यू था और HEAT TREATMENT चैप्टर से था, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो आने वाले एग्ज़ाम में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। तो आप लोग इस तरह की पीडीएफ से वीडियो पढ़ने के लिए, मैंने एमसीक्यू पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। तब तक के लिए बाय।